तो हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं कैसे आप अपने samsung के A30s या samsung के कोई से ही मोबाइल में ए आर जो इमो AR Emojis जो मोड होता है samsung के कैमरे के अंदर जाके कैसे आप वहां पर रजिस्टर कर पाएंगे, कैसे उसको यूज़ कर पाएंगे, कैसे आप अपने फ़ोटोज़ कैप्चर पर कर पाएंगे AR Emojis पे, और कैसे AR Emojis को आप सेंड कर पाएंगे चैट के थ्रू, जो उसका मेन वर्क है, मतलब इमोजीज को कैसे सेंड कर पाएंगे आप कोई सी भी चैट्स में लाइक व्हाट्सअप पे, और वो उसके जो एडिशनल जो ऐप है वो कैसे डाउनलोड करेंगे, मतलब ए टू जेड बताने वाला हूँ AR Emojis को लेके। तो दोस्तों वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं आगे। मेरा नाम Sunny अरोरा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों AR Emojis क्रिएट करने के लिए आपको सबसे पहले करना क्या होगा, अपने samsung के मोबाइल के जाना है कैमरे के अंदर। जैसे ही आप मोबाइल का कैमरा खोलेंगे तो आपको, मैं यहाँ से बैक कर देता हूँ, कैमरा खोलेंगे तो आपको यहाँ पर ऐसा इंटरफेस दिखने वाला है। यहाँ जाना है आपको मोर वाले ऑप्शन पे, यहाँ मोर पे जाएंगे तो ऊपर टॉप पे आपको दिख रहा होगा AR Emojis आपको दिख रहा होगा, आपको उस पर क्लिक करना है AR Emojis पे। अगर आपने पहले क्रिएट करा होगा तो आपसे बता देगा यहाँ पर माई इमोजीज का, बट यहाँ पर आपको क्रिएट माई इमोजीज का ऑप्शन आपको दिख रहा होगा। ये थोड़ा सा ब्लर है, मैं उसको क्लियर कर देता हूँ। आपको दिख रहा होगा क्रिएट माई इमोजीज करके आपको दिख रहा है। आपको सिंपली इस क्रिएट माई इमोजीज पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इमोजीज पे क्लिक करेंगे तो फाइंड अ फेस कर रहा है। तो यहाँ पर आप देखेंगे मैं अपना फेस को यहाँ पर रजिस्टर्ड कर देता हूँ। तो ये दिख रहा होगा आपको, ये मैंने यहाँ पर अपना फेस को, मैंने यहाँ फेस बिल्कुल एग्जैक्ट लेके, आपको करना क्या है, फेस एग्जैक्ट लेके और आपको यहाँ पर फ़ोटो खींच लेना है। जैसे ही आप फोटो खींचेंगे तो आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये फोटो खींच गई है। आपसे पूछेगा मेल फीमेल, तो आपको यहाँ मेल वाले पे टिक कर लेना है। अगर आप फीमेल है तो आपको फीमेल पे टिक कर लेना है। उसके बाद आपको कर देना है यहाँ पर नेक्स्ट। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे तो ये आपको स्टिकर्स क्रिएट करेगा आपके फेस के हिसाब से, और जो भी होगा आपको बेस्ट वहाँ पर दिखाएगा। तो ये थोड़ा सा टाइम लेगा, आप देख भी रहे हैं यहाँ पर लिखा भी हो रहा है creating my emojis, once that done you can customize its hair, clothes and something, आप इसमें कस्टमाइज कर पाएंगे इसके बाद। तो अब ये फाइनली हो गया वाला है, स्टिकर्स तैयार हो गया। आप देख सकते हैं ये मिलता जुलता इफेक्ट करके उसने स्टिकर्स को बना लिया है। ये आप देख रहे होंगे यहाँ पर ऐसा बन गया है। नीचे की तरफ आपको चार ऑप्शन मिल रहे हैं, नेम, लुक्स, क्लॉथ्स और एसेसरी। तो यहाँ मैं अपना नेम डाल देता हूँ। तो यहाँ मैंने अपना नेम डाल दिया। यहाँ चाहे आप ज़रूरी नहीं है नेम डालना, आप चाहें तो डालें, नहीं डालें तो नहीं भी डालें। तो यहाँ मैंने डाल दिया Sunny. उसके बाद यहाँ लुक पे जाएंगे तो लुक पे आप सबसे पहले आपको दिख रहा है उसका हेयर स्टाइल को चेंज करना। अगर आप इसका हेयर स्टाइल चेंज करना चाहते हैं तो इतने सारे प्री डिफाइन हेयर स्टाइल दिए हैं, जो भी आपके लुक से मिलता जुलता हेयर स्टाइल हो आप यहाँ से ले सकते हैं, या फिर आपको कुछ अलग से लेना है तो आप यहाँ से अलग से ले सकते हैं। तो ये आप देख सकते हैं इतने सारे यहाँ पर लिए हुए हैं, तो मैंने यहाँ पर बेस्ट सेलेक्ट कर लिया है। और कलर का अगर कलर भी चेंज करना हो तो आप यहाँ से कोई सा भी कलर ले लेंगे तो कलर चेंज हो जाएगा। तो ये हो गया पहले तो हेयर कलर। उसके बाद आएंगे आप फेशियल हेयर। फेशियल हेयर मतलब आपकी बियर्ड।
तो ये बियर्ड आपको स्टाइल भी चेंज करना हो तो आप यहाँ पर स्टाइल भी चेंज कर सकते हैं। बियर्ड के अगर आपको लग रहा हो कि आपकी स्टाइल सही नहीं आई है तो आप बियर्ड की स्टाइल तक भी चेंज कर सकते हैं। जैसी आपको लग रहा हो वहाँ पर आप अपने हिसाब से उसको एडजस्ट कर लीजिए। बहुत सारे यहाँ पर आपको मिल जाएंगे, जो सा आपको अच्छा लग रहा हो अपने हिसाब से ले सकते हैं। और चाहते हैं हटाना चाहते हैं बियर्ड तो आप हटा भी सकते हैं। तो मैंने नॉर्मल जो कि पहले ही था, जो पहले आ रहा था, मैं वाला क्लिक कर लेता हूँ, और चाहे तो आप ये हटा भी सकते हैं। तो ये हो गया फेशियल बियर्ड। उसके बाद यहाँ पर आएगा फेस। आप इसको फेस को एडजस्ट करना चाहते हैं शेप फेस का, आप देखेंगे इतने सारे फेस के शेप्स दे रखी हैं, वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर लेगा जो आपको चाहिए। यहाँ पर अगर छोटा बड़ा थिंग्स जैसा भी लग रहा हो। बाकी वैसे तो प्री डिफाइन जो कैप्चर करता है तो माइंड पे वो बाय डिफ़ॉल्ट बहुत अच्छा ले लेता है, आपको करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद भी अगर आप करना है तो एडजस्ट कर सकते हैं। कलर एडजस्ट करना हो तो कलर भी एडजस्ट कर सकते हैं, यहाँ पर जो भी आपको कलर लगे। तो बाय डिफ़ॉल्ट जो बेस्ट था मैंने पुराना वाला वही ले लिया है। उसके बाद नीचे की तरफ आएंगे, नीचे और दे रखे हैं फोर हेड, ये इतने सारे आपको इफेक्ट दिए हुए हैं, आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आएंगे यहाँ पर आइज़ पे, तो आप यहाँ पर अपने आई का कलर चेंज कर सकते हैं। आप देख रहे होंगे यहाँ पर ब्लू हो गया है और इतने सारे यहाँ कलर दिए हुए हैं। जो सा आपको चाहिए उसका लुक, छोटी बड़ी और जैसा भी उसका लिक चाहिए या कलर चाहिए, आप यहाँ से उसको सिलेक्ट कर सकते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट ये ब्लैक था तो ब्लैक ले लिया मैंने। आप यहाँ से उसको अभी चेंज कर सकते हैं और बहुत सारे कुछ नीचे दिया गया है, तो आप यहाँ से आई को एडजस्ट कर सकते हैं। आईब्रो पे आ जाएंगे तो आप उसके आप आईब्रो एडजस्ट कर पाएंगे, छोटी बड़ी आईब्रो दी गई है। मतलब आप ए टू जेड उसका पूरा फेस को अच्छे से क्लिक कर पाएंगे और अच्छे से उसको एडजस्ट कर पाएंगे ए टू जेड। तो आप यहाँ से एक ए टू जेड सब कुछ कर सकते हैं, उसका कलर वलर चेंज करना, छोटी बड़ी करना, जो भी हो आप यहाँ से उसको एडजस्ट कर लीजिएगा। तो बाय डिफ़ॉल्ट कौन सा था मैं लगा दूँ, मैंने हटाई दिया, ये आ गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको दिख रहा होगा नोज़, नोज़ को भी आप यहाँ छोटा बड़ा साइज़ के लिए दिया गया है, वो कर लीजिएगा। यहाँ पर लिप्स आ गए, लिप्स का साइज़ भी करना हो तो लिप्स का अगर आप लोग जिनको लिप्स को ज़्यादा वो रहता है तो लिप्स भी यहाँ से कलर चेंज कर सकते हैं, उसके छोटे बड़े जैसा भी है आप यहाँ से उसको एडजस्ट कर सकते हैं। उसके बाद ईयर्स में आ जाएंगे तो ईयर्स का भी लेंथ, साइज़, कलर्स, और लास्ट में आपका आ गया फेस कलर एंड मॉडल्स। अगर आपका कोई दाग वाग या डॉट है या बोल सकते हैं कोई आपका तिल विल है तो आप यहाँ से वो भी लगा सकते हैं। आप देख रहे हैं यहाँ पर, तो ये इसलिए दिया गया है। अगर कुछ नहीं है तो आप नॉर्मल कर लीजिए। उसके बाद यहाँ से करना है आपको बैक। उसके बाद आप यहाँ पर आ गए बैक। उसके बाद आएंगे वहाँ पर आपको मिलेगा क्लोथ्स का। सबको सेव करने के बाद आपको कर देना ओके। यहाँ पर अगर आपको उसको क्लोथ चेंज करना है तो प्री डिफाइन आपको इतने सारे क्लोथ मिल जाएंगे। जो सा भी क्लोथ आपको अच्छा लग रहा हो, क्लॉथ या कपड़े जो भी बोल रहे हैं आप, जो से आपको अच्छे लग रहे हो आप यहाँ पर सेट कर लीजिए।
प्री डिफाइंड बहुत सारे दिए गए, मुझे तो बाय डिफ़ॉल्ट जो आया था वही ज़्यादा बेस्ट लग रहा है तो मैं वो कर लूँगा। बाकी जो आपको लग रहा हो अपने हिसाब से वहाँ से एडजस्ट कर लीजिएगा उसको। ये इंटरनेट से डाउनलोड होके चलता है, नेट से तो थोड़ा टाइम लेता है, तो ये मैंने बाय डिफ़ॉल्ट वाला ले लिया है। उसके बाद आएंगे बॉटम्स में, तो यहाँ जीन्स भी दी गई हैं। अगर आप जीन्स चेंज करना चाहते हैं, शॉर्ट्स पहनना जाना चाहते हैं या जीन्स दूसरी पहनाना चाहते हैं तो बहुत कुछ यहाँ पर दिया गया है, आप उसको यहाँ से भी चेंज कर सकते हैं। उसके बाद आएंगे आउटफिट में। आउटफिट में अगर आप सूट पहनाना चाहते हैं उसको डायरेक्ट ही, तो आप पूरा का पूरा सूट पहना सकते हैं। तो ये भी जो कि मैंने पहले ही बताया नेट से डाउनलोड हो रहा है तो थोड़ा सा टाइम लगेगा। इसका मेन यूज़ है आप इमोजीज का यूज़ कर पाएंगे स्टिकर्स में सेंड करने के लिए। लाइक आपने देखा हो स्टिकर्स आते हैं बहुत सारे, तो आप वहाँ यूज़ कर पाएंगे। आप देख रहे हैं ये आ गया है, तो ये तो मुझे बहुत बेकार लग रहा है तो मैं यही वाला पहना दूँ उसको। उसके बाद यहाँ पर आएंगे आप शूज़। अगर आप शूज़ भी चेंज करना चाहते हैं तो शूज़ भी चेंज कर सकते हैं अपने हिसाब से। इतने सारे शूज़ दे रखे हैं, चप्पल भी पहना सकते हैं, चप्पल पहनाना चाहें तो। ये हो गया उसके क्लॉथ। उसके बाद अगर आप यहाँ पर एसेसरीज़ में आएंगे, यहाँ एसेसरीज़ में आपको बहुत सारी एसेसरीज दे रखी है, लाइक टोपीज़ हैं, टोपी पहनाना हो, और भी बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। तो आप एसेसरीज़ में गिलासेस भी यहाँ पर दिए गए हैं, गिलासेस पहनाना, अगर आप गिलास लगाते हैं तो आप गिलास भी पहन सकते हैं या तो हटा भी सकते हैं। और ईयरिंग, अगर आप लड़की हैं या बोल सकते हैं जो ईयरिंग्स पहनते हैं तो वो ईयरिंग्स का भी यूज़ कर सकते हैं यहाँ पर। तो ये तो हो गया आपका क्रिएट का। फाइनल जब आपका हो जाए आपको कर देना है उसको नेक्स्ट। जैसे ही नेक्स्ट करेंगे, सब चीज़ें करने के बाद यहाँ पर आपको 2 से 3 ऑप्शन मिलने वाले हैं आगे। फाइनली नेक्स्ट हो जाए, अब आपसे ये परमिशन मांगेगा। यहाँ पर आप देख रहे हैं emoji access to your photo और मीडिया, तो आपको कर देना है उसको अलाउ। अलाउ करेंगे तो अब आप देखेंगे यहाँ पर क्रिएट होना चालू हो गया और आप यहाँ पर लिख भी रहा है share your my emojis with your friends and circles keyboard. In Samsung keyboard में आपको डायरेक्ट ही मिल जाएगा और कहीं भी आप इसको सेंड कर पाएंगे कोई सी भी ऐप में। तो यहाँ से डन कर देंगे तो हो गया ये डन। अगर आपको देखना हो, अब आपको ये जाना है My Emoji Studio दिख रहा होगा यहाँ पर। जब आप उसको पहली बार खोलेंगे तो ये आपको ऐसा यहाँ पर दिखेगा, आपका नाम आ जाएगा। यहाँ पर आपको जाना है स्टिकर वाले क्लिक पे। जैसे ही आप स्टिकर पे जाएंगे तो आपसे एक ऐप डाउनलोड करने को बोलेगा, जिसके लिए आपको डायरेक्ट ले जाएगा। ये मैंने डाउनलोड करी हुई है ऐप, तो मुझे यहाँ पर आ गया। अगर आपको नहीं जा रहा है तो आपको माई ऐप्स डाउनलोड करने को बोलेगा और आपको ले जाएगा गैलेक्सी स्टोर पे, जो कि आप देख रहे होंगे यहाँ पर, जो मैंने आपको स्क्रीनशॉट भी दे रहा हूँ या बोल सकते हैं वहाँ दिखा रहा हूँ गैलेक्सी स्टोर में। इस ऐप का नाम है My Emoji स्टिकर, जो कि samsung की तरफ से है और यहाँ पर आपको दिख भी रहा होगा। तो आपको कर लेना उस ऐप को डाउनलोड। डाउनलोड करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आ चुके हैं। ऐड मोर स्टिकर्स पे क्रिएट करेंगे तो अगर आपको और भी स्टिकर्स क्रिएट करना है तो और कर सकते हैं। मैं कस्टम क्रिएट करेंगे तो कस्टम आप कुछ अपने हिसाब से बनाना चाहते हैं तो बना सकते हैं, बहुत सारे प्री डिफाइन, या लगता है कि आपको कुछ अलग से आपको स्टिकर्स बनाने हैं किसी के लिए स्पेशल, तो आपको यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आपको जैसे जैसे लिखना है वाओ, तो ये वाव वाला आ गया है, आप यहाँ पर वाव लगा सकते हैं, जैसा भी आपने अपने हिसाब से एडजस्ट करना हो उसको एडजस्ट कर सकते हैं। और बहुत सारे यहाँ पर स्टिकर्स दिए गए हैं, मतलब आपको चिप्स दी गई हैं, आप जो सा लगाना चाहें यहाँ से उसको लगा सकते हैं। ये तो हो गया स्टिकर क्रिएट करने का। और बाय डिफ़ॉल्ट आपको प्री डिफाइन ये आपके स्टिकर आ चुके हैं, जैसे ओके, हाई वाला, बाय वाला, ये बाय डिफ़ॉल्ट ऑटोमेटिक बने आ गए हैं। अब मैं आपको ले चलता हूँ वापस इस पर। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन और मिल रहा है बैकग्राउंड का। अगर आपका ये ब्लू वाला स्क्रीन आ रही है, अगर आप नहीं चाहते तो आप इस स्क्रीन को चेंज भी कर सकते हैं, जो सा कलर आपको बेस्ट लगता है तो आप यहाँ से उसको चेंज कर सकते हैं। तो ये मैंने ले लिया है। अब स्टिकर्स में आपने स्टिकर्स में जाना है। स्टिकर्स में जाने के बाद आपको स्टिकर्स में जाने के बाद मैं वीडियो एक ही करके बना के अगर बनाऊंगा तो बहुत ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अब मैं आपको डायरेक्ट इसका यूज़ करके बता देता हूँ कैसे आप स्टिकर्स को, तो आगे मैं आपको बता देता हूँ कैसे आप इन स्टिकर्स को यूज़ कर पाएंगे या बोल सकते हैं कैसे व्हाट्सएप पे इसको सेंड कर पाएंगे। तो इसके लिए आपको करना क्या होगा, आप जाना है अपने व्हाट्सएप पे। तो मैं यहाँ चले जाता हूँ अपने व्हाट्सएप पे, व्हाट्सएप को ओपन कर लेता हूँ। व्हाट्सएप को ओपन करने के बाद मैं पर्टिकुलर चैट पे चले जाता हूँ जहाँ मुझे भेजना है। वहाँ आने के बाद मैं जैसे ही यहाँ पर यूँ करूँगा, अगर आप samsung कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो आपको इजीली मिल जाएगा, अगर samsung कीबोर्ड यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आपको इसको इनेबल, samsung कीबोर्ड को इनेबल करना पड़ेगा तो ही मिलेगा। उसके बाद आपको दिख रहा होगा ये ऑप्शन मिल रहा है, यहाँ जाएंगे तो आप देख सकते हैं बाय डिफ़ॉल्ट ये स्टिकर्स आ चुके हैं। जैसे ही मैं यहाँ से ओके सेंड करूँगा तो ये आपको दिख भी रहा होगा ओके करके ऐसा जाने वाला, और ये यहाँ से ऐसा चले जाएगा। और भेजना हो तो आपको स्टिकर्स का ये ऑप्शन दिख रहा होगा, ये माइक के बगल में आ रहा है, आपको इस पर जाना है। यहाँ पर आपको इतने सारे स्टिकर है, ऐड और करना है तो और भी ऐड कर सकते हैं, जो कि आपको स्टिकर डायरेक्ट वहाँ ले जाएगा और वहाँ से बना के भी इसको ऐड कर पाएंगे। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको अगर ये वाली मेरी वीडियो पसंद आई होगी तो thank you.
तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है दोस्तों मेरी वीडियो में कुछ कमी है तो आप मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं दोस्तों। और अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं इस वीडियो से रिलेटेड या कुछ भी, और आप कुछ बताना चाहते हैं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी दोस्तों, तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हो सके तो दोस्तों मेरी वीडियो को शेयर करना भी ना भूलें। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और आप मेरी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो दोस्तों प्लीज़ ये Subscribe का बटन आपको नीचे दिख रहा होगा, Subscribe का बटन दबाना ना भूलें, ताकि मेरे चैनल की नेक्स्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले दोस्तों। और हो सके तो मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।